Hello friends, welcome to my YouTube channel learn with mind map by Mamta Verma. So friends, आज के इस वीडियो के अंदर जो मैं डिस्कशन करने वाली हूँ वो है कैसे बनी कौन Indian national congress या फिर आईएनसी आप बोल सकते हो, ठीक है। आईएनसी की फॉर्मेशन क्यों की गई और उसकी फॉर्मेशन एक ब्रिटिशर्स ने ही क्यों की, बोले तो उसे ही फादर क्यों बोला जाता है आईएनसी का। ये सारी चीज़ें हम अपने आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको डाउट रहता है किसी भी पॉइंट पे किसी भी वीडियो के अंदर तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू ज़रूर बता सकते हैं। साथ ही आपका क्या करना है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स, जो अपना एक कंप्लीट कोर्स है ये चलने वाला है UPSC, EPFO plus SSC जितने भी एग्जाम्स को टारगेट करती है उन सब एग्जाम्स के लिए ये कंप्लीट कोर्स सफिशिएंट है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो आप अपना पेड कोर्सेज के अंदर कंटेंट को पाते हो वहीं से मिलेगा, लेकिन आपको क्या करना है, बस इस चैनल को सपोर्ट करना है ताकि क्या करें मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोस को प्रिपेयर कर पाऊँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे एक पिक देख रहे हो जो क्या है, एक ब्रिटिशर है जिसका नाम है ए ओ ह्यूम, जिसको क्या बोला जाता है, फादर बोला जाता है किसका, आईएनसी का। ये क्या होता है, फर्स्ट मीटिंग के टाइम की पिक है। यहाँ पे सारे के सारे जो 72 पीपल्स थे वो इकट्ठा होते हैं कहाँ पे, बॉम्बे के अंदर, ठीक है। अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि जो आईएनसी की फॉर्मेशन है वो कब की जाती है, क्यों की जाती है और किसने की। फर्स्ट ऑफ ऑल किसने की, एक रिटायर्ड बंदे थे कौन, इंडियन सिविल सर्विसेज के, क्या नाम था भाई, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम नाम था, जिसको आप ए ओ ह्यूम करके बोलते हो। ए ओ ह्यूम नाम का एक बंदा था जो कि क्या था, इंडियन सिविल सर्विसेज के अंदर एक ऑफिसर था। वो क्या ऑफिसर था, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर था। कहाँ था भाई, इटावा के अंदर था। उसके बाद वो एक पोइम लिखता है, पोइम का नाम था old man's hope. Old man's hope ये इसकी एक पोइम है, इस पे क्वेश्चन आ चुका है, याद रखना क्या पोइम का नाम। उसके बाद जो फादर है किसे बोला जाता है, आईएनसी का बोला जाता है, किसको, ए ओ ह्यूम को, ठीक है। ए ओ ह्यूम को फादर बोला जाता है किसका, Indian national congress का। उसके बाद जो इंडियंस थे वो दो थ्योरी लेके आते हैं। फर्स्ट थी सेफ्टी वॉल थ्योरी जो कि आईएनसी के लिए बोली जाती है, सेकंड थी लाइटनिंग रोड थ्योरी, ये भी किसके लिए, आईएनसी के लिए ही बोली जाती है। तो दो थ्योरी रखते हैं बंदे। ये थी जब Indian national congress स्टार्टिंग में आई थी, ये थी जब इंडिया जो था वो इंडिपेंडेंस हो जाता है, ओवरऑल ब्रिटिशर्स यहाँ से चले जाते हैं। उस टाइम जो बंदे थे उनका ये कहना था कि जो ये थ्योरी है ना कंप्लीट जो आईएनसी आई थी, ये थी लाइटनिंग रोड थ्योरी, ठीक है। ये इनको हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे। अब बात आती है जो first Indian national national congress थी वो 1885 के अंदर उनका क्या होता है, एक मीटिंग होती है। मीटिंग के अंदर जो प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं वो थे डब्ल्यू सी बैनर्जी। अब बोलोगे प्रेसिडेंट तो बना दिए, ये तो बता दो कितने बंदे थे, बंदे थे 72, लेकिन हुई कहाँ थी, हुई थी बॉम्बे के अंदर।
आप बोलोगे हमने तो पुणे में सुना था, पुणे में थी, पहले इसे बना बोला गया था कि पुणे के अंदर होगी, लेकिन बाद में इसे शिफ्ट कर दिया गया था। अब शिफ्ट क्यों किया भाई? क्योंकि वहाँ पे जो एक बीमारी थी जिसका नाम था C H O L E R, cholera बोल लो, ये एक बीमारी का नाम है जो कि उस टाइम पे पुणे के अंदर फैल चुकी थी, ठीक है। अब पुणे के अंदर बीमारी फैल चुकी है, ऐसे में तो नहीं जाएंगे बंदे वहाँ, तो अब क्या करेंगे, इन्होंने बॉम्बे में शिफ्ट कर ली क्या अपनी उस मीटिंग को। और कौन सी जगह पे, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत एक कॉलेज का नाम है, कहाँ, बॉम्बे के अंदर, वहाँ पे इन्होंने उस मीटिंग को हेल्ड किया, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं जो सेफ्टी वॉल थ्योरी है वो क्या कहती थी। सेफ्टी वॉल थ्योरी ये कहती थी जो कि ब्रिटिशर्स है ना, वो आईएनसी को क्या कर रहे हैं, एज ए सेफ्टी के लिए रख रहे हैं। सेफ्टी के लिए कैसे? क्योंकि इन्होंने क्या बोला कि जैसे हम क्या है, एक प्रेशर कुकर है, प्रेशर कुकर के अंदर जो भी अपनी दाल, जो भी सब्जी बनाते हैं, चावल बनाते हैं, तो क्या करते हैं, पकाने के लिए सीटी लगवाते हैं। सीटी कब आते हैं, जब प्रेशर हो जाता है तो सीटी बजती है ना भाई, हम क्या हो जाते हैं, अलर्ट हो जाते हैं कि भाई एक सीटी आ गई, दो आ गई। ऐसे ही सेम ब्रिटिशर्स ने क्या किया, कांग्रेस को रखा। कांग्रेस के अंदर मतलब क्या होएगा कि बंदे क्या होंगे, अपनी प्रॉब्लम्स को रिलीज़ करेंगे। रिलीज़ करेंगे तो क्या है, प्रेशर रिलीज़ कर रहे हैं। अगर वो प्रेशर रिलीज़ कर रहे हैं तो कांग्रेस हमारे पास आएगी, हमारे पास आएगी तो क्या होएगी, हमें क्या बननी चाहिए, सीटी बजेगी। सीटी बजेगी तो हम क्या हो जाएंगे, अलर्ट हो जाएंगे, ठीक है। इन्होंने ऐसे किया। तो अब यहाँ पे समझते हैं Mind Map के अंदर जो ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स का उस टाइम पे वॉइस रॉय कौन था, डफरिन था। याद रखना जब सेफ्टी वॉल थ्योरी आती है तो उस टाइम ब्रिटिशर्स का वॉइस रॉय कौन था, डफरिन था। डफरिन था तो जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने कांग्रेस को बनाया। क्यों बनाया भाई? क्योंकि उन्होंने क्या थी, एक रिपोर्ट मिली थी उन्हें कि भाई जो अब बंदे हैं ना वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं, वो ज़्यादा गुस्सा आए हुए हैं। वो क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, उन्हें ज़्यादा परेशान किया टैक्स वगैरह लेके, कुछ भी ऐसी चीज़ों से, ठीक है। अगर परेशान किया तो क्या होएगा, उन्होंने कहा कि जो 1857 के टाइम पे रिवोल्ट आया था, कब, 1857 के टाइम पे, इससे भी ज़्यादा ख़राब जो रिवोल्ट है वो कर देंगे कौन, इंडियंस। ब्रिटिशर्स को पता चल गया पहले ही, उन्हें एक रिपोर्ट के थ्रू। अब ब्रिटिशर्स को पहले से ही पता है कि रिवोल्ट करने वाले इंडियंस तो क्या करेंगे, उन्होंने एक आईएनसी की फॉर्मेशन कर दी। किसके थ्रू, सेफ्टी वॉल थ्योरी, जो कि पहले के बंदे सोचते थे उस टाइम से, ठीक है। जो उनकी सोच है मैं सिर्फ उसे रिप्रेजेंट कर रही हूँ यहाँ पे। तो कांग्रेस को उन्होंने क्या किया, बना दिया। अब कांग्रेस का क्या मिल गया, एक प्लेटफॉर्म मिल गया। प्लेटफॉर्म मिल गया तो क्या करेंगे, जो फ्रस्ट्रेटेड बंदे हैं वो क्या कराएंगे, कांग्रेस को अपनी प्रॉब्लम्स बताएंगे। बताएंगे तो क्या करेगी, कांग्रेस हमारे पास आएगी और प्रेशर को रिलीज़ कर देगी। प्रेशर को रिलीज़ करने का मीन टू से क्या, जो अपना प्रेशर कुकर है उसने क्या बना दी, सीटी बजा दी। सीटी बजा दी तो क्या हो जाएगी, ब्रिटिशर्स अलर्ट हो जाएंगे। अलर्ट हो जाएंगे तो कोई भी रिवोल्ट, कोई भी प्रॉब्लम इन्हें फेस नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। That means जो सेफ्टी वॉल थ्योरी है इसके अकॉर्डिंग कहा गया कि जो Indian national congress है, जो उसके बंदे हैं वो, वो क्या है, एज ए पपेट बिठाए गए हैं, मतलब कठपुतली की तरह बिठाए हुए हैं जो उसके अंदर मेंबर्स हैं। मेंबर्स कितने थे, 72, ठीक है। सेफ्टी वॉल थ्योरी का कहना था जो कांग्रेस है वो एज ए प्रेशर कुकर की तरह वहाँ पे रखी गई ताकि जब भी कोई बाहर से प्रेशर आए तो क्या हो, हमारे पास सीटी बज जाए। सीटी बज जाए तो मिनटों से हम अलर्ट हो जाएंगे और उस रिवोल्ट को जो भी आने वाला है मूवमेंट उसको हम क्या करेंगे, हैंडल कर सकते हैं अच्छे से।
अब बात करते हैं दूसरी थ्योरी की। दूसरी थी lightning rod theory. Lightning rod theory के अंदर क्या कहा गया कि मतलब कोई भी एक लाइट है, कोई भी एक बल्ब है, किसके ऊपर, एक रोड के ऊपर है। मतलब एक टॉर्च की तरह आप समझ सकते हो कि टॉर्च को क्या करते हैं, अंधेरा हो जाता है, हम क्या करते हैं, रास्ता देखने के लिए लगाते हैं। सेम एज इन्होंने बोला कब, इंडिपेंडेंस के बाद, कि भाई जो कांग्रेस थी वो किस लिए बनाई गई थी, एक लाइटनिंग रोड थ्योरी थी जिसके अंदर जो अपने लीडर्स थे वो एक इंग्लिश मैन से मिलते हैं, एक ब्रिटिश से मिलते हैं, जो कौन था, ए ओ ह्यूम था। ए ओ ह्यूम से मतलब मिलते हैं, उनसे कुछ अपनी डिमांड्स, कुछ बातें की जाती हैं और वो क्या करते हैं, कांग्रेस को फॉर्मेशन करने का आइडियाज़ या फिर उसे फॉर्म कर देते हैं, फॉर्म कर देते हैं। तो इसीलिए क्या बोला जाता है, ए ओ ह्यूम को क्या बोला जाता है, फादर बोला जाता है किसका, आई एन सी का। वो किस लिए भाई, क्योंकि जो ए ओ ह्यूम थे ये काफ़ी लंबे टाइम से इंडिया के अंदर अपना टाइम को स्पेंड कर चुके थे, ये इंडियंस को अच्छे से जानते थे, ठीक है। ये थी अपनी लाइटनिंग रोड थ्योरी। अब बात करते हैं पीपल्स का क्या व्यू था, क्या सोचते थे। अब जो सोच है ना ये, वो कौन सी थ्योरी पे चलेगी, जो अपनी सेफ्टी वॉल थ्योरी है, ठीक है। अब Congress is represent of a Britishers, इसने बोला जो कांग्रेस है वो रिप्रेजेंट कर रही है ब्रिटिशर्स को। वो क्यों भाई, क्योंकि अब आपने देखा होगा यहाँ पे मैंने जैसे बताया था जो मेंबर्स थे वो एज ए पपेट बिठाए गए थे, मतलब ब्रिटिशर्स अपनी चलाएंगे। सेम एज ये बात कौन बोलते हैं, लाला लाजपत राय बोलते हैं, किसको, ये भी फॉलो करते हैं किसको, सेफ्टी वॉल थ्योरी को। क्योंकि जब इंडियंस ही ब्रिटिशर्स बना दिए गए तो क्या हो गया, सेफ्टी वॉल थ्योरी बन गई। सेकंड था Britishers using Congress as a tool, मतलब जो ब्रिटिशर्स हैं वो कांग्रेस को अपनी ज़रूरत के हिसाब से यूज़ कर रहे हैं, मतलब जो भी उनके टूल हैं, टूल के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपको जो भी रिक्वायरमेंट होती है तो उन्हें एज ए टूल यूज़ कर रहे हैं। ये बात कौन बोलती है, आर सी दत्त बोलते हैं। आर सी दत्त भी किसको फॉलो करते हैं, सेफ्टी वॉल थ्योरी को, क्योंकि तो तब तक तो यही चीज़ें थी जो लाइटनिंग रोड थ्योरी तो एट लास्ट में आते हैं, बाद में आती हैं। लास्ट आता है formation of Congress is a myth. जो फॉर्मेशन है कांग्रेस की वो एज ए मिथ है, मतलब कांग्रेस की जो फॉर्मेशन है वो मिथ है। ये किसने बोला, सी एफ एंड्रूज ने बोला। ये कौन थे, ये एक फादर थे, कहाँ के, एक चर्च के। ये फादर तो ये कह रहे थे कि जो यहाँ पे सी एफ एंड्रयूज हैं, इन्होंने बोला कि जो ये फॉर्मेशन है कांग्रेस की क्या है, एज ए मिथ है, मतलब कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक इसका बेस कुछ नहीं है, ये खोखली है, ये बोला था उसने। तो बात करते हैं एम क्या थे कांग्रेस के। एम फर्स्ट एम था जो बिल्डिंग करनी थी नेशनलिज्म को, मतलब इन्हें एक नेशनलिज्म को बिल्डअप करना था कि हम हर जगह पे जाएंगे और हर बंदे को क्या करेंगे, नेशनलिज्म के बारे में बताएंगे, मतलब यूनिटी जो कि इससे पहले हो गई थी स्टार्ट 1858 से क्या हो गई थी, बंदे यूनिटी में आना स्टार्ट कर दिए थे। क्यों? क्योंकि वो हर चीज़ को जान चुके थे। अब एजुकेशनल जो बंदे थे वो भी इस चीज़ को समझ चुके थे और जो अपने पीजेंट्स वगैरह थे वो भी परेशान होते थे। तो साथ देने कौन आता था, जो भी एडुकेटेड पीपल्स थे, जो भी ज़्यादा हाई क्लासेस के बंदे थे।
उसके बाद टेकिंग कॉमन इश्यूज, ये कुछ कॉमन इश्यूज को उठाते हैं। इनका कॉमन इश्यूज़ को उठाने का मतलब है कि हर हर घर जाके हर बंदे से मिलते नहीं हैं, इस तरफ अपने दूर से ही अंदाज़ा लगा लेते हैं, हाँ भाई यह प्रॉब्लम होगी अब तो यहाँ पे, मतलब इस प्रॉब्लम को अब की बार नोट करेंगे कॉपी पेन पे, उसको क्या करेंगे आगे ब्रिटिशर्स तक पहुँचा देंगे, ठीक है। इनका ये काम था। ये हर बंदे के पास नहीं जाते हैं, हर बंदे से इसकी प्रॉब्लम्स नहीं पूछते हैं, नहीं पूछते हैं तो सिर्फ खुद ही अंदाज़ा लगाए जा रहे हैं। थर्ड था क्रिएटिंग ऑल इंडिया लीडरशिप, मतलब ये क्या कर रहे थे, जो पूरी की पूरी इंडिया थी उसके अंदर लीडरशिप को बना रहे थे। बनाने का मतलब कैसे, जिनके पूरे के पूरे सेशन होते थे, ये सारे सेशंस दिसंबर में ही होते थे, मतलब जिनके मोस्ट ऑफ सेशन है वो दिसंबर में ही होते हैं। और इन्होंने हर बार अपने सेशंस को करने के लिए क्या करते हैं, अलग अलग जगह पे अपनी मीटिंग करते हैं। वो क्यों? ताकि हर बंदे को ये लगे कि जो हमारा एरिया है वो भी क्या है, मीटिंग की है, तो कुछ ना कुछ यहाँ से भी इशू लिया जाएगा। मिंटू से मतलब हमारी भी कोई वैल्यू है यहाँ पे, जो ये पूरी की पूरी कांग्रेस बनाए इसमें, ठीक है। क्रिएटिंग पॉलिटिकल अवेयरनेस, मतलब हर बंदे को अवेयर कर रहे हैं कि भाई हाँ हम ऐसे ऐसे कुछ भी अपनी डिमांड्स रख रहे हैं ब्रिटिशर्स के सामने और उसका ये रिजल्ट निकल रहा है। तो हर बंदे को पॉलिटिकली यहाँ पे इन्वॉल्व कर रहे हैं, कुछ अवेयरनेस आ रही है कि भाई हाँ ऐसे करना है, आपको ये करना है, ठीक है। तो इनको कुछ एम्स है जो मैं आपको डिस्कशन कर चुकी हूँ, जिसमें सबसे मोस्ट ऑफ द कॉमन आपको याद रखना है कि जो ये कॉमन इशू को ले रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ले रहे हैं कि इन्होंने दूर से देखा कि भाई हाँ यहाँ पे ये वाला इशू है तो इसको उठाते हैं। इन्होंने किसी से भी नहीं पूछा, किसी पीजेंट्स के पास नहीं गए, किसी भी आपके फैक्ट्री वर्कर्स के पास नहीं जाते, किसी भी आर्टिशियंस के पास नहीं जाते कि आपको क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। सिर्फ अपने आप से क्या लगाते हैं, अपना एक कंसिडर कर लेते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ भी यहाँ पे जो प्रेसिडेंट्स थे वो कौन-कौन बने थे और साथ ही साथ जो इनके सेशन है वो कहाँ-कहाँ होते हैं। यहाँ मैंने कुछ सेशंस को नोट डाउन किया है, जैसे आप देख सकते हो, जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन आना होगा तो 99.9% यहीं से आएगा, अदरवाइज यहाँ पे बहुत सारी जो सेशंस है वो होते हैं जो कि याद करना थोड़ा डिफिकल्ट पड़ जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट सेशन होता है 1885 के अंदर, जो कि बॉम्बे के अंदर होता है। प्रेसिडेंट कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे। ये थे अपने फर्स्ट क्या प्रेसिडेंट। और एक और बात याद रखना, जहाँ भी मीटिंग होगी वहाँ पे क्या होगा, उस बंद, उस इलाके का बंदा प्रेसिडेंट नहीं बनाया जाएगा, ठीक है। जहाँ भी मीटिंग होगी उस इलाके का बंदा प्रेसिडेंट नहीं बनाया जाएगा, ये इनका क्या था, रूल था। अब बात करते हैं 1886 के अंदर। 1886 के अंदर जो मीटिंग होती है वो होती है कलकत्ता के अंदर, ठीक है। कलकत्ता के अंदर ये मीटिंग होती है, कौन बनते प्रेसिडेंट? दादा भाई नौरोजी, ठीक है। ये सेकंड कौन थे प्रेसिडेंट बनाए गए थे, कहाँ? अपने 1886 के सेशन के अंदर। अब थर्ड होती है 1887 के अंदर मद्रास वाले रीजन में, और वहाँ पे जो एक बंदे को बनाया जाता है प्रेसिडेंट, जो कि फर्स्ट मुस्लिम था, कौन सा? बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी को पहले एक मुस्लिम लीडर बनाया गया, एक प्रेसिडेंट बनाया गया, जो कि कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे मद्रास वाले सेशन के अंदर। और कब हुआ था? 1887 के टाइम पे।
अब इसके बाद आता है 1888 का सेशन जो कि इलाहाबाद के अंदर होता है और उस टाइम पे एक ब्रिटिशर्स को क्या बनाया जाता है, प्रेसिडेंट बनाया जाता है। कौन से ब्रिटिशर्स का? जॉर्ज यूल। जॉर्ज यूल करके एक बंदा था जो कि प्रेसिडेंट बनाया जाता है किसका? आईएनसी का। उसके बाद बात करते हैं कुछ और बीच में सेशन हो जाते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आता है वो है 1917 का, जो कहाँ होता है? कलकत्ता के अंदर होता है। सेम नेक्स्ट टाइम फिर से कलकत्ता के अंदर। यहाँ पे बनाई जाती है Annie Besant, first women, first women president बना दी जाती है कौन? एनी बेसेंट। और 1925 के अंदर जो सेशन होता है वो होता है कानपुर, कानपुर जगह पे होता है 1925 के अंदर जो सरोजनी नायडू को क्या बनाया जाता है? प्रेसिडेंट बनाया जाता है। ये कौन थी? फर्स्ट इंडियन वुमेन थी। कौन? सरोजनी नायडू, जो कि क्या बनाई गई थी? प्रेसिडेंट बनाई गई थी। सो आप समझ सकते हो जो फर्स्ट वुमेन का बात आएगा तो आएगा 1917 कलकत्ता का सेशन, कौन बनाई थी? एनी बेसेंट। अगर बोला जाता है फर्स्ट इंडियन वुमेन जो कि क्या बनाई गई थी? प्रेसिडेंट बनाई गई थी, कहाँ पे? Indian national congress के अंदर। कौन से सेशन में? कानपुर के सेशन में 1925 के टाइम पे। ठीक है फ्रेंड्स, जो भी मैंने अब तक आपको बताया, जो भी मैंने आपको यहाँ पे थ्योरीज को बात, बात की और जो भी प्रेसि-, यहाँ पे प्रेसिडेंट बनाए, इंपॉर्टेंट जो भी था मैंने आपको डिस्कशन कर लिया है। सो अगर आपको कहीं भी किसी भी पॉइंट पे डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू अपने डाउट्स को ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने।